हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका फिर से एक नई वीडियो में। इस वीडियो में बात करने वाले हैं TVS Ronin 2024 की लेटेस्ट मॉडल स्पेशल एडिशन के बारे में। जस्ट यहाँ पे देख सकते हो हमारे पास में गाड़ी खड़ी है। इसमें बहुत सारा लोगों का डाउट है, वो उस डाउट को मैं क्लियर करने वाला हूँ और इसमें आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं, इसकी सारी स्पेसिफिकेशन के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं गाइस। और मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये गाड़ी आपको लेना सही रहेगा कि नहीं रहेगा, because मैंने सारे पॉइंट को नोट डाउन किया गाइस। ओके, अब अब मैं सबसे पहले इसकी मीटर कंसोल पे चलता हूँ। मीटर कंसोल आपको दिखाता हूँ कि मीटर कंसोल कैसी रहने वाली है। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऐसे मैट्रिक मीटर कंसोल हमें देखने को मिल जाती है गाइस, जिसमें आपको ब्लूटूथ से कनेक्टिविटी का एक ऑप्शन भी देखने को मिलता है। प्लस यहाँ पे आप देख सकते हो चालू करते हो स्पीडोमीटर में सारा कुछ आपको देखने को मिल जाता है गाइस, ठीक है। एबीएस का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है, फ्यूल, फिर उसके बाद में चेक लाइट, फिर न्यूट्रल मीटर और न्यूट्रल मतलब कि गियर इंडिकेशन भी आपको मीटर में देखने को मिल जाता है गाइस, ठीक है। Odometer, trip A, trip B, trip सारा कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि और इसकी माइलेज वगैरह कैसी परफॉर्मेंस है। ट्रिप बी में आप देख सकते हो 2.9 आपको देखने को मिलता है, ठीक है। ब्लूटूथ, अर्बन, स्पोर्ट दोनों मोड आपको देखने को मिल जाती है गाइस, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो टाइमिंग वगैरह सारा कुछ यहाँ से आपको देखने को मिल जाती है। मोड में आप बटन से क्लिक करते हो तो ट्रिप ए, ट्रिप बी सारा कुछ यहाँ पर वर्क करता हो देखने को मिलता है गाइस, ठीक है। फ्यूल इंडिकेशन भी आपको मीटर कंसोल में ही देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी अच्छी लगती है। और गियर इंडिकेशन जस्ट देखो मैं गियर लेकर के आपको दिखाता हूँ। यहाँ से मैं गियर लूंगा, देखो यहाँ पर आपको टू यहाँ पर लिखता हुआ देखने को मिल गया, जस्ट मैं न्यूट्रल कर दिया। ओके गाइस, वही आप देख सकते हो राइट साइड हैंडल बार में स्टार्ट बटन, मोड का ऑप्शन और यहाँ पे हजार्ड लाइट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है गाइस, ठीक है। यहाँ से मोड, हजार्ड लाइट और यहाँ देखो मैंने जलाया यहाँ पे सारा चारों इंडिकेटर जलने लगी। और यहाँ से स्टार्ट बटन, मिरर देख सकते हो, काफ़ी अच्छी सी मिरर देखने को मिलती है। ये भी पूरी की फुल्ली मेटेलिक में आपको देखने को मिलती है गाइस। वही लेफ्ट साइड हैंडल बार में बात करें तो पासिंग अपर डीपर यहाँ से देख सकते हो, यहाँ से आप कॉल उठा सकते हो और काट भी सकते हो, ठीक है। लॉन्ग प्रेस करके रखो कॉल उठ जाएगी और एक बार दो बार डबल टैप करोगे तो कॉल कट जाती है गाइस, ठीक है। फिर यहाँ से इंडिकेटर का एक ऑप्शन मिलता है और यहाँ पे हॉर्न आप देख सकते हो गाइस। वहीं अगर इसकी फ्रंट में चले गाइस तो क्या लुक आपको देखने को मिलती है। टी शेप में आपको यहाँ पर ये पोजीशन लैंप हमें देखने को मिल जाती है गाइस। वहीं देख सकते हो डीआरएल वगैरह सारा कुछ यहाँ पे एलईडी लाइट का सेटअप देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी लगती है। वहीं आप देख सकते हो यहाँ पर हमें एलईडी इंडिकेटर्स भी देखने को मिल जाती है। वहीं नंबर पंचिंग का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। वहीं 41 mm का हमें यूएसडी फॉक सस्पेंशन देखने को मिलती है गाइस, जो कि काफ़ी अच्छी है और इस बाइक सेगमेंट में। वहीं आप देख सकते हो इसकी मडगार्ड भी आपको फुल्ली मेटल वाली देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी प्रीमियम लगती है गाइस। इसकी वेट हम अगर बात करें गाड़ी की तो 160 केजी का इसका वेट हमें देखने को मिलता है। वहीं फ्रंट व्हील हमें देखने को मिल जाती है गाइस 110 70 17 का ट्यूबलेस टायर 300 mm डिस्क के साथ में, जो कि काफ़ी अच्छी लगती है गाइस। वहीं हमें ऑयल कूल्ड इंजन के साथ में सिंगल हॉर्न भी देखने को मिलती है गाइस, जो कि काफ़ी अच्छी है।
और साउंड भी काफ़ी अच्छी प्रोड्यूस करती है। लेग गार्ड आप देख सकते हो, ये भी काफ़ी मजबूत है। मजबूती के मामले में ये गाड़ी बहुत ज़्यादा अच्छी है गाइस। वहीं आप देख सकते हो इसकी ये इंजन है, इसकी इंजन की बात करें तो 225.9 सीसी का इसका डिस्प्लेसमेंट हमें देखने को मिल जाता है गाइस। मैक्सिमम पावर 15 पॉइंट के डब्ल्यू के साथ में 7750 आरपीएम, वहीं मैक्सिमम टॉर्क उन्नीस पॉइंट तिरपन एन एम के साथ में सैंतीस सौ पचास आरपीएम हमें देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी है। वहीं आप देख सकते हो गाइस इसमें बहुत अच्छे तरीके से इसमें कटिंग एज करके यहाँ पे देखो बनाया गया है। इंजन में ही ये आपको देखने को मिलती है टीवीएस लिखा हुआ। इसमें ज़्यादा फाइबर का यूज़ नहीं किया गया, बट यहाँ पर आप देख सकते हो थोड़ी सी फाइबर यूज़ की गई है इसकी साइड पैनल में, जो कि इसकी लुक को थोड़ा सा और निखारती है और लुक इसकी काफ़ी अच्छी देखने को लगती है गाइस। वही आप देख सकते हो रोनिन का एक लिखा हुआ अच्छा सा ब्लैक में और रेड कलर का स्ट्राइप यहाँ पर मारा हुआ देखने को हमें मिल सकता है, ग्रे कलर का, इसे निम्बस ग्रे कहते हैं कलर। और वहीं पे टैंक पे आप देख सकते हो हॉर्स का लोगो भी मिल जाता है। अगर टैंक की बात करें ना तो चौदह लीटर का आपको टैंक देखने को मिल जाता है ई ट्वेंटी के अपडेट के साथ में। वहीं आप देख सकते हो यहाँ पर की लगा करके आप इसे खोल सकते हो। स्पेशल एडिशन का एक अच्छा सा स्टिकर भी देखने को मिलता है, आप यहाँ से देख सकते हो काफ़ी अच्छी आपको टैंक भी बड़ी सी देखने को मिल जाती है। चौदह लीटर का टैंक है तो बड़ी तो होगी। वहीं एग्जॉस्ट साइलेंसर भी देखने को मिल जाती है जो कि फुल्ली कस्टमाइज है, ब्लैक कलर में आपको देखने को मिल रही है गाइस। वहीं पे आपको five seven step adjustable monoshock suspension इसमें देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर देख सकते हो रेयर में भी आपको गाइस मिल जाती है एक सौ तीस सत्तर सत्रह का ट्यूबलेस टायर, दो सौ चालीस एम का डिस्क, डबल डिस्क के साथ में ये गाड़ी आपको देखने को मिलती है। और डबल एबीएस भी इस गाड़ी में देखने को मिल जाता है गाइस, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखो तो काफ़ी अच्छी आपको लुक रेयर में आपको निखर के आती है, रेयर से मतलब देखने को मिलती है। टेलम आप देख सकते हो रेड कलर की, वहीं टीवीएस का एक फिर से लिखा हुआ अच्छा सा एक बैच स्टिकर, ये थ्री लोगो देखने को मिल जाता है। और रेयर में भी पूरी की पूरी मेटेलिक का यूज़ किया गया। नंबर पंचिंग यहाँ पे आप कर सकते हो गाइस, जो कि अच्छी है। लाइटिंग वगैरह सारा कुछ अच्छा देखने को मिलता है। फिर से वहीं इंडिकेटर वाला आपको देखने को मिल जाता है, इंडिकेटर एलईडी वाली। वहीं कवरिंग चैन के साथ में ये गाड़ी देखने को मिलती है। इसमें आप कह सकते हो कि अच्छे तरीके से आप इसमें बैठ करके इस गाड़ी को अच्छे से चला सकते हो। इसमें किसी भी तरीके का आपको परेशानी नहीं आएगा गाइस, किसी भी तरीके से। आप बस यही है कि इसकी वेट आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, 160 केजी का वेट। और ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ लेटेस्ट मॉडल है, यहाँ से आप देख सकते हो इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट आप देख सकते हो गाइस। ओके, इसकी सीटिंग की अगर बात करें गाइस तो सीटिंग भी आपको काफ़ी अच्छी मिलती है। इसकी कुशनिंग वगैरह बहुत अच्छी है। लॉन्ग राइड के लिए भी आप जा सकते हो, जो कि अगर इसकी माइलेज की अगर बात करूँ ना गाइस तो माइलेज आपको मिल जाता है थर्टी टू थर्टी फाइव। मैंने इसका चेक नहीं किया रहा है, बस कंपनी क्लेम करते हैं और मैंने किस लोगों से पूछा तो उन्होंने मुझे इतना बताया, तो मैंने आपको सेम टू सेम बता दिया गाइस। ओके, और आप बताना कि आपको कितनी माइलेज मिल रही है इसकी। फाइव गियर के साथ में ये गाड़ी देखने को मिलती है। यहाँ पर आप देख सकते हो एक नीचे और बाकी ऊपर आप गियर यहाँ से आप यहाँ पे गियर ले सकते हो गाइस, ठीक है। साइड कट ऑफ इंजन के ऑप्शन के साथ में ये गाड़ी हमें देखने को मिलती है जो कि काफ़ी अच्छी है। वहीं आप देख सकते हो एक सौ इक्यासी एम एम का इसका ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है गाइस। यहाँ पे फिर से एक हॉर्स का लोगो देखने को मिलता है। वहीं इसकी अगर एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो एक लाख इकहत्तर, एक लाख बहत्तर हज़ार सात सौ। वहीं इसकी प्राइसिंग अगर दो, अगर ऑन रोड प्राइस की बात करें तो दो लाख सात हज़ार आपको ऑन रोड प्राइस देखने को मिलता है गाइस, ठीक है। अब इसकी लुक देख लो, काफ़ी अच्छी लुक आपको प्रीमियम लुक देखने को मिल जाती है। और ये गाड़ी बहुत ही ज़्यादा काफ़ी आप इसे मजबूत बाइक कह सकते हो, जैसा कि मैंने इसे चलाया है और मैंने इसे देखा है गाइस, ठीक है। इसमें किसी भी तरीके का आपको एक्स्ट्रा खर्चा नहीं कराना पड़ेगा। इंजन वगैरह सारा कुछ आप देख सकते हो, यहाँ से आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। इंजन गार्ड वगैरह सारा कुछ आपको देखने को मिल जाता है गाइस, ठीक है। सीट की हाइट भी अगर बात करें तो सात सौ पंचानवे एम की सीट हाइट देखने को मिलती है। वैसे अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो नीचे कमेंट करना गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट।